तो फाइनली दोस्तों 30 मार्च को सिनमा गरों में रिलीस होई थी बॉलिवूड के सिंग मज़देव गन की फिल्म बोला जिसको अच सिनमा गरों में 11 दिन चल रहा है जिसने सिनमा गरों में तहरका मचा रखा है दोस्तों बताते चलें के फिल्म को आज दूसरा संडे है और बताते चलें के फिल्म ने एक तफ़ा फिर से रफ़तार पकड़ ली है और फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड कोलेक्शन कर ली है फिल्म को रिलीस हुए आज सीनमा गरों में 11 दिन चाल रहा है और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फिल्म बोला ने अभ बात करें फिल्म बोला की तो बताते चलें के रिदेवगन ने इस फिल्म को खुद डिरेक्ट किया था फिल्म में रिदेवगन ने इस तरह से मेनत की है वो साफ नजर आ रही है क्योंके रिदेवगन का डिरेक्शन कमाल का है और इस तरह से रिदेवगन ने इस फिल्म में वो वाके ही कमाल का है ओडियस को ये फिल्म बहुत ही ज़दा पसंदा रही है हाला कि फैंस को इस फिल्म का पहले ही दिन से बड़ा बेस अबरी से इंतजार था लेकिन अब जब के फिल्म सिनमा गरों में रिलीज हो चुकी है तो और्डियंस को ये फिल्म बहुत ही ज़दा पसंदा आ रही है दोस्तों बताते चलें कि फिल्म का बजट लगबग 100 करोड रुपे का था आपकी जानकारी के लिए मैं आप लोगों को बताता चलो के फिल्म में ज़देवगन के साथ अबू भी हमें एहम करदार में नजर आते हैं फिल्म ने अपने पहले दिन जहां 11 करोड 20 लाग रुपे इंडिया से नेट कमाए थे तो वहीं अपने पहले 5 दिनों में फिल्म बोला ने 48 करोड 78 लाग रुपे इंडिया से कर लिये थे तो वहीं फिल्म का वॉल्ड वाइड कॉलेक्शन 71 करोड रुपे हो चुका था उसके बाद 8 दिनों में फिल्म बोलाने 69 करोड 68 लाग रपय इंडिया से कमा लिये थे तो वहीं फिल्म का वॉय्ड वाइट टोडल कोलेक्शन था 28 करोड रपय नॉवे दिन फिल्म ने कमाए थे 23 करोड 60 लाग रपय दसवे दिन फिल्म ने कमाये 4 कोर्ड तीस लाक रुपे और वहीं घरे बात करें 11 में दिन याने आज की तो ये फिल्म आज भी लग-बग 5 कोर्ड रुपे कमा रही है और लोगों की चरोंट नेट कुलेक्शन की